दोस्तों, ना सूजी, ना मैदा, ना बेसन, ना आटा, बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आज तक आपने इतना क्रिस्पी नाश्ता नहीं खाया होगा। देखिए, आवाज़ सुनिए कितना टेस्टी बन के तैयार होता है और क्रिस्पी भी बनता है और खाने में इसका जवाब नहीं है। समोसे, कचौरी सब चीज़ भूल जाएंगे, इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनाना इतना आसान है इसको। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए एक कटोरी पोहा लेंगे। पोहा मोटा या पतला आप कोई भी ले सकते हैं। अब इसे पानी डाल के दो तीन बार अच्छे से वॉश कर लेंगे, रगड़ते हुए धोएंगे। दोस्तों, रेसिपी पूरी देखिएगा, इतना मज़ा आएगा आपको इस रेसिपी को खाने में भी और बनाने में भी। बहुत ही ज़्यादा आसान है। अब ये अच्छे से मैंने दो तीन बार धो दिया है, धो लिया है तो इसे थोड़ा सा पानी डाल के आधा कप के बराबर पानी डालेंगे इसमें और इसे पाँच सात मिनट के लिए भीगने के लिए छोड़ देंगे, फूलने के लिए। अब एक पैन लेंगे, पैन में हम दो छोटे चम्मच तेल डालेंगे। कोई भी ऑयल ले सकते हैं, रिफाइंड या देसी घी भी ले सकते हैं हेल्दी बनाने के लिए। आधा चम्मच जीरा डालेंगे, आधा चम्मच सौंफ डालेंगे। सौंफ जरूर डालेंगे, बहुत अच्छा टेस्टी टेस्ट आता है इससे, सौंफ से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट भी भून लेंगे। एक कटा हुआ प्याज डालेंगे, बड़े साइज का प्याज लिया बारीक काट के। और थोड़ा सा जब प्याज हल्का हल्का सा हल्का सा गुलाबी रंग आ जाएगा प्याज पर तो हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, चुटकी भर हल्दी डालेंगे, आधा चम्मच चाट मसाला डालेंगे और आधा ही चम्मच हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। मसाले आप अपनी मर्जी से भी चॉइस कर सकते हैं। और अच्छे से मसाले भुन गए हैं तो हम इसमें डाल देंगे दो उबले हुए आलू को मैंने मैश करके लिया है। अब आलू को हम इसमें अच्छे से दबाते हुए मैश कर लेंगे। गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए बस आलू में। और थोड़ी सी देर में ये फटाफट से बन के तैयार हो जाते हैं आलू का मसाला। जैसे आप अपने घर में आलू का मसाला बनाते हैं उस तरीके से आप इसे, उसमें थोड़ी गांठें होती हैं लेकिन इसमें गांठें नहीं होनी चाहिए। और अब इसमें डाल देंगे हम स्वाद अनुसार नमक। नमक को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें। और देखिए बिल्कुल ये अच्छे से मैंने मैश कर दिया है सारे आलू को। इसी तरीके से आपको भी बिल्कुल प्लेन रखना है आलू को, उसमें गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। धनिया डाल देंगे लास्ट में। और ये फीलिंग तो तैयार हो गई है बढ़िया सी। ये तो गैस बंद कर लेते हैं। और दोस्तों मैं हूँ आरती, स्वागत है आपका मेरी किचन में। राधे राधे सभी को। अब देखिए पोहा एकदम से बढ़िया से फूला है। अगर आपको लगे इसमें थोड़ा सा पानी तो इस तरीके से आप हाथों से इसे इसका पानी रिलीज कर दीजिएगा, नहीं निचोड़ लीजिएगा इसे। और एक बर्तन में मैंने सारा पोहा निकाल लिया है। इसमें एक मैं साबुत लाल मिर्च को कूट के लिया है, थोड़ा थोड़ा सा पीसेस में काट लिया है। आप चाहें तो कुटी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच नमक डाला है कि नमक हमने फीलिंग में भी डाला है तो नमक बहुत हिसाब से डालेगा, कड़वा नहीं होना चाहिए। धनिया डालेंगे, तीन छोटे चम्मच हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर डालेंगे। छोटे तीन चम्मच डालना है, बड़े तीन चम्मच नहीं। आप इसकी जगह मैदा भी डाल सकते हैं, चावल का आटा भी डाल सकते हैं, सेम ही टेस्ट आएगा। आप सोचेंगे क्यों डालें इसे, तो इससे अच्छी, बहुत अच्छी बाइंडिंग होगी और एकदम क्रिस्पी भी बनेगा नाश्ता। तो और पोहे से तो बनता ही है क्रिस्पी, इससे थोड़ा सा और एक्स्ट्रा बनेगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है सच में दोस्तों ये नाश्ता। इस तरीके से हम थोड़ा सा हल्का सा पानी का छींटा देते हुए इसका डो बना के तैयार कर लेंगे। एक सॉफ्ट सा डो बनाएंगे, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखेंगे, हार्ड नहीं रखेंगे, बिल्कुल सॉफ्ट जैसे हम आटे का डो लगाते हैं।
अब ये जो हमने फीलिंग तैयार की थी ये ठंडी हो गई है तो हम छोटी छोटी सी इसकी लोइयां बना के तैयार कर लेंगे एक साथ। ये सभी लोइयां बना के मैंने तैयार कर ली हैं, छोटी छोटी सी गोलियां, सॉरी लोइयां नहीं गोलियां बना के तैयार कर ली हैं। अब एक बड़ी सी लोई लेंगे जैसी हम रोटी की लेते हैं और इसे चारों तरफ से प्लेन कर लेंगे लोई की तरह और बीच में से थोड़ा सा इसे गहरा करेंगे और इसमें ये हम एक एक छोटी छोटी आलू की गोलियां रख देंगे और चारों तरफ से इसे अच्छे से बंद कर लेंगे। पानी वानी लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है और इसे गोल कर लेंगे जैसे हम कचौरियों को कर लेते हैं। हल्का सा प्रेस करके नाश्ते को थोड़ा चपटा कर लेंगे और सारा नाश्ता हम इसी तरीके से बना के तैयार करेंगे। सारे नाश्ते को एक साथ बना लिया है मैंने। तो चलिए अब गरम गरम तेल में इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तीन या चार बड़े चम्मच हम तेल डाल लेंगे पैन में और इन्हें गरम गरम तेल में फ्राई करेंगे। बिल्कुल भी इन्हें टूटती हैं ना फटती हैं और खाने में सच में कह रही हूँ इतने सारे हमने नाश्ते बनाती हूँ मैं डेली, लेकिन सबसे बेस्ट नाश्ता लगता है ये। बहुत ज़्यादा आसान भी है ना और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और टेस्ट एकदम डिफरेंट आता है इसका। इस तरीके से हम उलटते पलटते बिल्कुल कचौरियों को दो तीन बार हमें उलटना पलटना पड़ेगा क्योंकि ये पाँच पाँच से छः मिनट फ्राई होने में ले जाती हैं। और गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे, हाई नहीं रखेंगे, जिससे कि अंदर तक पके। तो आपने मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया, पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मुझे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो। मुझे पता है ये रेसिपी सबको पसंद आने वाली है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है ये नाश्ता। और बच्चों को आप लंच बॉक्स में दीजिए, हस्बैंड को भी दे सकते हैं। या सफ़र सफ़र में जा रहे हैं, कहीं घूमने फिरने जा रहे हैं तो आप तब भी इस नाश्ते को बना के ले जा सकते हैं। दोस्तों दोनों तरफ से ही गोल्डन फ्राई हो गई है अच्छे से, तो हम इसे फटाफट से डिश आउट कर लेते हैं, निकाल लेते हैं और एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। ये देखने में जितना अच्छा लग रहा है नाश्ता, खाने में उतना ही ज़्यादा अच्छा है। समोसे कचौरी शर्त है ये मेरी, आप भूल जाएंगे। रेसिपी पसंद आई हो तो भैया लाइक सब्सक्राइब करिए। बाय दोस्तों।